नमस्ते, वेलकम टू अर्थनीती वेर वी डिसकस मनी और मनी रिलेटेड बैटर्स तो हेल्प यू इन यूर एवरीडेइ इन्वेस्टिंग डिसिजिजन्स जैसे इन्वेस्मेंट के बारे में जानकारी लेना जरूरी है वैसे हमारे पैसो के बारे में सतर करहना भी जरूरी है हमें कोई ठगना नहीं चाहिए आजकल इतने सारे स्कैम्स हमारे सामने न्यूस पेपर में टीवी चैनलों पर सामने आ रहे हैं कि लोग तरह तरह की नई चीजों से हम जैसों का पैसा हड़पने में लगे है हम हफते में आज से एक वीडियो ऐसा डालेंगे जहां हम आपको ये स्कैम्स के बारे में जानकारी देंगे कई ऐसे तरीके हैं इनोवेटिव आईडियाज ये लोग लेके आते हैं जहां से वो लोगों का पैसा ठक सके बट हमारी इन वीडियो से कोशिश यही रहेगी कि हम आपको सतर्ग बनाएं आपको ये समझा है कि आपके पैसे चोरी नहीं होने के लिए आपको क्या-क्या करना चाहिए अब ये देखिए ये एक मैंने दिल्चस्प एक न्यूज आइटेम आपके लिए निकाला है जहां SBI का पूरा ब्रांच ही फेक निकला मतलब चतीसगड का ये एक न्यूज आया था कुछ महिनों पहले जहां एक गाउ में अच्छानक से एक बैंक खुल गया तब तक वो मतलब लोगों को दूसरे गाउ में नस्दी की गाउ में जाने की ज़रूरत पड़ दी थी अपने बैंक अकाउंट को ऑपरेट करने के लिए अभी ये बाद चतीसगड से कुछ धाईसो किलोमेटर की दूरी पर रायपूर से धाईसो किलोमेटर की दूरी पर छपोरा नाम के गाउ में हुआ जहां छे लोग ये SBI के प्रांज में employee करके recruit भी हो गए अभी ये जो नोकरी वाले लोग है इनको ऐसे ही नोकरी नहीं मिली उनसे दो-दो पाच-पाच लाख तक पैसे लिये गए ये promise देकर कि आपको SBI जो एक government bank है आपको सरकारी नोकरी आप इतने पैसे देने के बाद आ जो पैसे लोग है जो वो पैसे देकर उनको लगा कि हम अभी देश के सबसे बड़े bank के employee बन गए है और सब जैसे बैंक में होता है आपने अगर बैंक एंटर किया हो तो आपको समझ में आएगा कि बैंक में furniture होता है cash counter है clearing counter है ATM है सारा वैसे के वैसा नया फर्मीचर से बैं कि लोगों को भी यह पता नहीं था कि यह अचानक से bank कहां से आया पर SBI देख कर हम सब बोलते हैं कि the safest banks to bank in the country are सरकारी bank तो SBI तो सबसे बड़ा सरकारी bank है तो किसी को शक होने का जरूरत ही नहीं था लोग वहां आने लगे account खोलने लगे और काम का चल रहा था पर नस्दी जो दबरा नाम का जो गाव था बहा के मैनेजर से एक आदमी ने शिकायत की एक चपोरा गाव के ही अगरवाल नाम के एक जो आदमी थे उनको चपोरा में SBI का कियास्क लगवाना था इसलिए वो दबरा ब्रांच से अपनी रिक्वेस्ट या फॉर्म लेकर जाते थे अचा अपनी गाव में बैंक खुल गया यह देखकर उन्होंने दबरा ब्रांच के मैनेजर को शिकायत कर ली तब जाकर यह पता चला कि ऐसा कोई बैंक ही नहीं है क्योंकि एसा कोई कोड ही नहीं है हर एक ब्रांच का एक अलग कोड होता है जो अपनी चेक्स पर लिखा जाता है जो ब्रांच आप जाएंगे तब वहां भी आपको दिखाई देगा ब्रांच में उम्बूर्जमन मतलब एक सरकारी आर्बियाय ने अपॉइंट किया हुआ एक उम्बूर्जमन उसका भी डीटेल्स होना ज़रूरी है चेक पर जो क्लियरिंग कोड होता है उसकर भी हर एक ब्रांच का कोड अलग होता है तो ये सब चीजे हम लोगों को समझ में आनी चाहिए कि हम कहां जाकर ब्रांच कोड रहे हैं ये देखना बहुत ज़रूरी है कि पैंक का ब्रांच कोड अवेलेबल है या नहीं तो जब दब्रा ब्रांच के मैनेजर को ये समझ में आया कि इसमें कुछ काला है तो दस दिनों के बाद और पुलीस दोनों छपोरा ब्रांच पहुच गए तब उन्हें पता चला कि दाल में कुछ काला नहीं है पूरी दाल ही काली है मतलब वहां ब्रांच ही नहीं है पर ब यह छे एंप्लोई जो एंप्लोई किये थे उनसे धाई लाग से लेकर पाच या छे लाग तक रुपए लिये थे उनको बाकाइदा अपॉइंटमेंट लेटर गिया गया उनका ट्रेनिंग गुआ सब एकदम जैसे ब्रांच में होता है वैसे ही सब गुआ और उनको अभी पक State Bank of India, Central Recruitment, Mumbai, phone number है, address है मतलब आप देखो यह लेटर देखके stamp है यह लेटर देखके किसी को भी ऐसे नहीं लगेगा कि भाई साब यह कुछ गलत है यह सही नहीं है पर ऐसा हुआ है और लोगों को ऐसे नौकरी दी गई है अभी दस दिनों में ही यह पूरा मामला पुलीज के सामने आ गया इसलिए छपोरा काव के लोग बज गये वरना जस्ट इमाजिन लोग वहाँ जाते अकाउंट खुलते पैसा डिपॉजिट करने लगते लोन की अरजी दे देते पर लोगों का पैसा तो जैसे वो छे एम्पलॉईस का हड़क हो गया वैसे लोगों आपके यहां ब्रांच खुलता है किसी बैंक का आप शहर में रहते हो या गाव में रहते हो आपको कुछ चीजे देखना ज़रूर भी है आपको बैंक का आजकल हमारे पास मोबाइल और इंटरनेट बहुत उजी अविलेबल है आप वो बैंक के वेबसाइट पे जाके अविलेबल है उसका नियू आइटेम कही आया है यह देखो ब्रांच का कोड क्या है यह जाकर देखो ब्रांच में आपके मतलब डेपॉसित पे ठीर चेक पे ब्रांच का कोड मेंशन है क्या ओंबुड्जमन का नाम कुछ फ्रेम ऐसा लगाया गया है क्या यह सब चीजे द आपसे चुरा ले जाना उतना ही आजकल के जमाने में आसान हो गया है। इसलिए सतर्क रहिए अपने आखे कान खुली रखिए हर चीज को देखते समय जानिये परखिए और फिर अपना हाड़र्ण मनी संभालने को दीजिये। यही मेरी सलह रहेगी और आज का वीडियो मैं यही खतम करती हूँ अगले वीडियो में और गिल्चस्प स्कैम्स आपको बताऊंगी कि गिल्चस्प क्यों बोल रही हूँ क्योंकि मैं इंट्रेस्टिंग करके बताऊंगी क्योंकि आपको पता चलना जीए कि कैसे अपना पैसा ठग सकते हैं लोग राइट सो जाने से पहले एक लास्ट दरख्वास्ट यह चैनल कोश लाइक शेर और सब्सक्राइब करो और ए झाल